Good morning children. बेटा आज मैं मैथ्स में आपको राइटिंग वर्ड्स बताऊंगी। इसके पहले आप लोगों ने राइटिंग वर्ड्स 151 से लेकर 160 तक सीखा था। आज मैं उसके आगे बताती हूँ 161 टू 170। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नंबर वन में क्या होगा? 161, 161। जैसा कि मैंने आप लोग को पहले भी बताया है, आपको वन की स्पेलिंग याद है, हंड्रेड की स्पेलिंग याद है और सिक्सटी वन की भी स्पेलिंग सबको याद है। तो आपको क्या करना है, सबको यहाँ पर एक साथ राइट करना है। जब आप एक साथ राइट करोगे तो ये क्या बन जाएगा, वन हंड्रेड सिक्सटी वन। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे राइट करना है। O N E one hundred की spelling H U N D R E D one hundred और सिक्स वन क्या होता है, सिक्सटी वन। आप यहाँ पे S I X T Y sixty और साथ में आपको वन की स्पेलिंग ऐड कर देनी है। तो क्या बन गया बेटा, वन हंड्रेड सिक्सटी वन। उसके बाद क्या होता है, वन हंड्रेड सिक्सटी टू। आप बार बार ऐसे ही बोल बोल कर राइट करोगे तो आपकी स्पेलिंग कभी मिस्टेक नहीं होगी। O N E one H U N D R E T hundred sixty S I X T Y sixty two की स्पेलिंग क्या हो जाएगी बेटा, T W O one hundred sixty two. Next है one six three. One six three को क्या बोलते हैं, one hundred sixty three. O N E one hundred की स्पेलिंग क्या होगी बेटा, H U N D R E D sixty कैसे राइट करोगे, S I X T Y sixty और आपको यहाँ पर थ्री की स्पेलिंग राइट करनी है, T H R double E one hundred sixty three. Next है वन सिक्स फोर। इसको इन वर्ड्स में कैसे राइट करोगे, one hundred sixty four. O N E one H U N D R E D hundred S I X T Y sixty four की स्पेलिंग क्या होती है बेटा, F O U R one hundred sixty four. Next है वन सिक्स फाइव। इसको कैसे लिखेंगे, O N E one H U N D R E D one hundred sixty five S I X T Y sixty five की spelling F I V E one hundred sixty five. Next है बेटा one six six one hundred sixty six. आप देख रहे हो यहाँ पर बार बार वन की स्पेलिंग रिपीट हो रही है। O N E one H U N D R E D hundred S I X T Y sixty और आपको यहाँ पर सिक्स की स्पेलिंग राइट करनी है। तो क्या बन जाएगा? One hundred sixty six S I X six. Okay बेटा, नेक्स्ट है one six seven one hundred sixty seven O N E one H U N D R E D hundred S I X T Y sixty seven S E V E N तो क्या बन जाएगा? One hundred sixty seven. Next है one six eight one hundred sixty eight O N E one H U N D R E D hundred S I X T Y sixty और यहाँ पर एट की स्पेलिंग लिखनी है। एट की स्पेलिंग क्या होती है? E I G H T. Next है बेटा one six nine one hundred sixty nine O N E one H U N D R E D one hundred उसके बाद आपको sixty nine S I X T Y sixty. Next आपको नाइन की स्पेलिंग लिखनी है बेटा। नाइन की स्पेलिंग सबको याद है अच्छे से ना? N I N E one hundred sixty nine. और लास्ट में है बेटा one seven zero. One seven zero को बोलते हैं वन हंड्रेड सेवेंटी। तो आप वन लिखेंगे, फिर हंड्रेड लिखनी है H U N D R E D और यहाँ पर आप सेवन में टी वाई ऐड कर दोगे तो क्या बन जाएगा? Seventy. S E V E N T Y one hundred seventy. तो ये यह था बेटा write in words one hundred sixty one to one hundred seventy. आप लोग मैथ्स की कॉपी में इसी तरह से जैसे मैंने आप लोग को बोल बोल कर राइट किया ना, वैसे ही आप लोग भी बोल बोल कर अपनी मैथ्स की कॉपी में राइट करोगे, इससे आप लोग को इसकी स्पेलिंग अच्छे से याद हो जाएगी। Thank you बेटा, have a nice day.